गर्मियों में अगर आप भी कहीं घुमने की सोच रहे हैं और वाटर एडवेंचर स्पोर्स का आनन लेना चाहते हैं, तो कानपर के लोकुस बैराज पर जा सकते हैं. यहां पर गंगा नदी में वाटर एडवेंचर स्पोर्ट्स की सुरुआत हो चुकी है गंगा की लहरों पर रोमांच के लिए वारा अनस्य के बाद कानपुर प्रदेश का दूसरा सहर बन गया है बोड कलब का आनन लेने के लिए लोगों को ज्यादा रुपए खर्च करने होंगे बतादे कि यहां पर बच्चों से लिकर बुज़ूत तक कानपूर बोड कलब का लाब उठा सकते हैं वही अगर यहां पर टिकट की बात करें थो बोट कलब में गुहमने के लिए मौणिंग वाकर को 50 रुपर प्रथिवेक्ट दो घंटे के लिए देने होंगे सुबर 9 वजे से साम 4 वजे तक 80 रुपर प्रतिवेक्ट और साम 4 वजे से राद 10 वजे तक 100 रुपर प्रतिवेक्टी दो घंटे के लिए चुकाने होंगे दो घंटे बाद प्रतिवेक्टी जो है 50 रुपर प्रतिवेक्टी अत्रित चार्ज लगेगा बदाधा चले कि यहाब बनार्स की तचपर नेमे तुरूप से गंगा आर्ती और लेजर सो का आयूजित किया जाता है बनार्स की तचपर संगीत की मैफिल भी गंगा टट पर आयूजित होती है यहाँ पर सेलफी पॉइंट, टिकट काउंटर और फूट कोर्ट भी बनाया गया है वाइंबोर्ट राइट और स्पीट बोर्ट के लिए 175 रुपए और वाटर स्कूटर के लिए 220 रुपए का सुल लिया जा रहा है ब्योरो रिपोर्ट प्रभात खबर